नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कि सूर्य पर विभिन्न ग्रहों के दृष्टि के फल के क्या होते हैं, यानी सूर्य पे चंद्रमा दृष्टि डाले, सूर्य पे मंगल दृष्टि डाले, सूर्य पे बुध दृष्टि डाले तो कैसे फल प्राप्त होते हैं, ये मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश कर रहा हूं लास्ट कुछ वीडियो से। और उसके अंदर भी जो मेन इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रहा हूं कि सूर्य किसी पर्टिकुलर ग्रह की राशि पे हो, यानी सूर्य मान लिया बुध की राशि में बैठा हुआ है, सूर्य मान लिया मंगल की राशि में बैठा हुआ है, सूर्य मान लिया चंद्रमा की राशि में बैठा हुआ, और तब उस पर चंद्रमा दृष्टि डाले या मंगल दृष्टि डाले या बुध दृष्टि डाले या बृहस्पति दृष्टि डाले या शुक्र दृष्टि डाले तो कैसे फल प्रदान होते हैं। यानी सीधा सा अर्थ यह है कि सूर्य किसकी राशि में बैठा है, किस ग्रह की राशि में बैठा है और उस पर कौन दृष्टि डाल रहा है। इसके फल आप जरूर चेक कीजिए अपनी कुंडली में, आपको शत प्रतिशत बिल्कुल सही मिलेंगे, क्योंकि ये जो फल मैं आपको बता रहा हूं ये सारे फल सारावली में कल्याण वर्मा जी द्वारा रचित है और ये फल आपको सारे सारे मिलेंगे और बिल्कुल सेम टू सेम मिलते हैं अगर आप नजर डालें तो। आप भी अपनी कुंडली में चेक कीजिए कि आपकी कुंडली में सूर्य किस राशि में स्थित है, यानी किस ग्रह की राशि में है और कौन सा ग्रह उस पर दृष्टि डाल रहा है, और जो फल बताए जा रहे हैं इस वीडियो में उन फल को चेक कीजिए, देखिए आपको सही मिलेंगे। मिथुन फल, यानी कि मिथुन राशि में अगर सूर्य हो तो क्या फल मिलते हैं, इसके बारे में बताया गया है कि मिथुन राशि में सूर्य हो तो क्या फल मिलते हैं। ऐसा बोला गया है क्या, मेधावी वांगधरो वात्सल्य गुणयुते सदाचर विज्ञान शास्त्र कुशलो बहुवित्त उदार चेष्टश्च। यानी अगर सूर्य मिथुन राशि में हो तो ऐसा व्यक्ति मेधावी होता है, वात्सल्यपूर्ण होता है, सदाचारी होता है, विज्ञान और शास्त्र में कुशल होता है और बहुत उदार होता है। निपुणो ज्योतिष वेत्या मध्यम रूपो द्विमात्रक सुभग। ये क्या बोलते हैं, यहां पर बोलते हैं कि ऐसा विद्यार्थी या ऐसा जातक जिसका सूर्य मिथुन राशि में है वो निपुण होगा किसमें, ज्योतिष वेत्ता, ज्योतिषी में निपुण होता है, मध्यम रूप का होता है, मतलब ना बहुत ज्यादा खूबसूरत ना बहुत ज्यादा वैसा होता है, मध्यम रूप का होता है, द्विमात्रक सुभग। इसका अर्थ यह है कि दो दो माताओं का सुख प्राप्त होता है उसको। आप ये मत सोचिए दो माताओं का सुख प्राप्त होने का मतलब यह है कि दो स्त्रियों का सुख प्राप्त होता है उसे, दो स्त्रियों से वात्सल्य मिलता है, प्रेम मिलता है उसको।
मिथुनस्ते दिन भर्तरी जाता है पुरुषो विनीत से आता है, और ऐसा इंसान बहुत ही विनीत प्रकृति का होता है और सर्वजन प्रिय होता है। तो वही इसके अंदर बताया गया है कि मिथुनगत सूर्य हो तो ऐसा व्यक्ति दो माताओं द्वारा पालित, दो मातृतुल्य स्त्रियों का प्रीतिपात्र और सर्वजन प्रिय और विनीत होता है। अब अगर मान लिया, हम देखते हैं कि सूर्य अगर मिथुन राशि में है अथवा कन्या राशि में है, यानी किसकी राशि में है? बुध की राशि में है। मिथुन और कन्या दोनों बुध की राशियाँ होती हैं। अगर सूर्य बुध की राशि में बैठा हुआ है, आपकी कुंडली में चेक कीजिए कि पहले तो सूर्य किसकी राशि में बैठा हुआ है, बुध की राशि में है, मंगल की राशि में है, वो देख लीजिए। उसके बाद देखिए कि सूर्य पे किसकी दृष्टि है, और तब आप देखेंगे तो आपको मिलेगा रिपु बांधव कृत पीड़ा विदेश गमनार्दितो बहु विलापी बुध भवने दिन भर्तरी दृष्टे चंद्रेन पुरुष स्यात। रिपु बांधव कृत पीड़ा, यानी अगर सूर्य बुध की राशि में हो और उसमें किसकी दृष्टि हो, चंद्रमा की दृष्टि हो, तो ऐसा जातक शत्रुओं व बांधवों से पीड़ित होता है। शत्रुओं में बांधवों से पीड़ित होता है, यात्रा से पीड़ित होता है और अपने कष्टों को विशेषतया बखानने वाला होता है, अपने कष्टों की बात ही करेगा। देखिए ना, इसमें साफ लिखा हुआ है, रिपु बांधव कृत पीड़ा विदेश गमनार्दितो बहु विलापी, यानी जो यात्राएँ होती है विदेश की, उनसे भी उसे पीड़ा प्राप्त होती है। अपने ही व्याख्या करता रहेगा वो, अपने ही कष्ट को बखानता रहेगा, ये उसके अंदर प्रॉब्लम होती है और शत्रुओं से पीड़ित रहता है। रिपु बांधव, बांधवों से और शत्रुओं से पीड़ित रहता है। उसके बाद बोलते हैं कि अगर बुध के क्षेत्र में सूर्य हो और मंगल से पीड़ित द्रष्ट हो, तब क्या होगा? तब कहते हैं बुध के क्षेत्र में सूर्य हो और मंगल से द्रष्ट हो, तब वो बोलते हैं कि शत्रु भय व कलह से युक्त होता है, युद्ध की बदनामी से पीड़ित होता है, दुखी होता है और कुछ लज्जालु होता है, कुछ शर्मीला होता है। बुध की राशि में सूर्य हो, चाहे वो मिथुन में हो, चाहे वो कन्या राशि में सूर्य हो, और उसको बुध देखता हो सूर्य को, पहली कंडीशन तो ये है कि बुध की राशि में सूर्य हो और फिर सूर्य को बुध देखता हो, तो ऐसा व्यक्ति राजा के समान रहने वाला होता है, प्रसिद्ध होता है, बंधु बांधवों से युक्त होता है, शत्रुओं द्वारा ना छेड़े जाने वाला होता है और नेत्र रोगी होता है, नेत्र रोग होने की संभावना उसको रहती है। अब इसमें बोला गया है ये बोला गया है कि बृहस्पति से दृष्ट सूर्य हो, अगर बृहस्पति देख रहा हो सूर्य को, यानी सूर्य बुध की राशि में बैठा है और बृहस्पति सूर्य को देख रहा है, तब क्या होगा? तो उसमें कहा है कि बहुशास्त्रधारितो मुखे राज्ञाम दूतो विदेश गंडश्च बुध राशो दिन भर्तरी गुरुनाम दृष्टे सदोनुमाद। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं कि बृहस्पति से दृष्ट अगर सूर्य हो, बृहस्पति सूर्य को देखता हो, तो ऐसा व्यक्ति अनेक शास्त्रों को बोलने वाला, राजा का दूत, विदेश यात्रा करने वाला, तीखा और कुछ सनकी सा होता है। और यही सूर्य बुध की राशि में बैठा हो और शुक्र से दृष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति धनी, स्त्री पुरुष से युक्त, स्त्री पुत्र से युक्त, कम स्नेह वाला, निरोग, सुखी और चंचल मन वाला होता है। और अंत में सूर्य यदि बुध की राशि में बैठा हो और शनि से दृष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति कई नौकरों वाला, उद्विग्न मन वाला, मतलब जिसका मन थोड़ा बेचैन रहता है, ऐसा व्यक्ति रहता है, बहुत से बांधवों का पोषण करने वाला, अपने से जो छोटे बंधु बांधव हैं उनका पोषण करने वाला होता है, लेकिन थोड़ा धोखेबाज किस्म का भी होता है, थोड़ा सेल्फिश होता है। ये ध्यान इसमें रखना है। यदि शनि दृष्ट सूर्य हो, शनि सूर्य को देखता हो और सूर्य बुध की राशि में बैठा हो, तो ये थे कुछ फल जिनके बारे में मैंने आपको बताया। इसके बाद में कर्क राशि में सूर्य के फल बताएंगे और चंद्रमा की राशि में सूर्य बैठा हो और उसको डिफरेंट ग्रह देखते हो तो कैसे फल मिलते हैं, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो कृपया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग रेमेडीज की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज वो पढ़ाने जा रहे हैं, प्रोफेशन पढ़ाने जा रहे हैं, एडवांस्ड ASTROLOGY पढ़ाने जा रहे हैं, उनके बैच शुरू करने हैं। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो अपने दिए हुए क्लास में एनरोल करा सकते हैं। मैरिज मेकिंग का भी हमारा प्रावधान है, वो भी हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। मैच मेकिंग कैसे करते हैं, जो जिस कोर्स में इच्छुक हो उस कोर्स के लिए अपने आप को रजिस्टर करा सकता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।